Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो आधारित है Biology Class-12 का जो Biology है उसके लिए इम्पोर्टेंट टॉप एमसीक्यू क्वेश्चन और उसके आंसर जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ट्वेल्थ बिहार बोर्ड जो 2024 की परीक्षा होने वाली है, जो एक फरवरी से स्टार्ट होगी, उसके लिए मस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को आप अवश्य ही देखें, वीडियो को अवश्य देख कर जाएँ, इससे क्वेश्चन आपके Exam में ज़रूर आएंगे। तो पहला प्रश्न है कि आम के फल में खाने वाला भाग क्या है? आम के फल में खाने वाला भाग क्या है? ऑप्शन से ए बाह्य फल भित्ति, ऑप्शन बी मध्य फल भित्ति, ऑप्शन सी अंतः फल भित्ति और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आम जो है वो भारत का राष्ट्रीय फल भी है और इसका जो वैज्ञानिक नाम है मैग्नोफेरिया है। तो आम के जो खाने वाला भाग होता है उसको हम लोग मध्य फल भित्ति कहते हैं। प्रश्न संख्या दो है, समसूत्री विभाजन होता है। समसूत्री विभाजन होता है ऑप्शन से ए कायिक कोशिका में, ऑप्शन बी जनन कोशिका में, ऑप्शन सी दोनों में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या दो समसूत्री विभाजन जो होता है वो ऑप्शन ए कायिक कोशिका में होता है। प्रश्न संख्या तीन है कि इनमें से किसमें आंतरिक निषेचन नहीं होता है? इनमें से किसमें आंतरिक निषेचन नहीं होता है? ऑप्शन से ए पक्षी में, ऑप्शन बी मेढक में, ऑप्शन सी स्तनपायी में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या तीन इनमें से किसमें आंतरिक निषेचन नहीं होता है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी मेढक में। प्रश्न संख्या चार है, मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में ऑटोसोम्स की संख्या होती है। ऑप्शन ए चौवालीस, ऑप्शन बी छियालीस, ऑप्शन सी तेईस और ऑप्शन डी चालीस। तो प्रश्न संख्या चार का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए होगा, चौवालीस होती है। सभी मनुष्यों में प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में ऑटोसोम की संख्या चौवालीस होती है। जो एक जोड़ा होता है जिसको लिंग क्रोमोसोम कहते हैं और सभी मनुष्यों नर और मादा में भिन्न भिन्न होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न संख्या पाँच है कि किसकी अनुपस्थिति में निषेचन नहीं हो सकता है? किसकी अनुपस्थिति में निषेचन नहीं हो सकता है? ऑप्शन है calcium, option B potassium, option option A sodium, option B potassium, option C calcium और ऑप्शन डी लोहा। तो प्रश्न संख्या पाँच का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी कैल्शियम की अनुपस्थिति में निषेचन नहीं हो सकता है। प्रश्न संख्या छः है कि मुकुलन द्वारा जनन किस में होता है? मुकुलन द्वारा जनन किस में होता है? ऑप्शन से ए ईस्ट में, ऑप्शन बी पैरामीशियम में, ऑप्शन सी पेनिसिलियम में और ऑप्शन डी इनमें से सभी में।
तो प्रश्न संख्या छः का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, ईस्ट में मुकुलन द्वारा जनन होता है। मुकुलन अलैंगिक जनन की एक विधि है। प्रश्न संख्या सात है, निम्नांकित में कौन यौन संचारित रोग है? निम्नांकित में कौन यौन संचारित रोग है? ऑप्शन C malaria, option B AIDS, option C dengue और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित में कौन यौन संचारित रोग है? तो सही जवाब हो जाएगा option B AIDS, immuno acquired deficiency syndrome. प्रश्न संख्या आठ है कि जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है ऑप्शन से कैलीग्राफी, ऑप्शन बी मोनो जीव विज्ञान, ऑप्शन सी बायोग्राफी और ऑप्शन डी डेमोग्राफी। तो प्रश्न संख्या आठ, जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है डेमोग्राफी। प्रश्न संख्या नौ है, इनमें से कौन सर्वमान्य रक्तदाता समूह है? मतलब कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक रक्त डोनर होता है, ब्लड डोनर। ऑप्शन से A A group, option B B group, option C A B group और ऑप्शन डी ओ ग्रुप। तो प्रश्न संख्या नौ, ब्लड ग्रुप ओ सर्वमान्य रक्तदाता समूह होता है, सार्वभौमिक डोनर जो होता है वो ओ ग्रुप होता है। प्रश्न संख्या नौ का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। प्रश्न संख्या दस है, डेंगू बुखार किसके कारण होता है? ऑप्शन से ए जीवाणु बैक्टीरिया, ऑप्शन बी विषाणु वायरस, ऑप्शन सी प्रोटोजोआ और ऑप्शन डी कृमि। तो प्रश्न संख्या दस का सही जवाब हो जाएगा डेंगू बुखार विषाणु या वायरस के कारण होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न संख्या ग्यारह है, इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा रोग प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा संचारित होता है? ऑप्शन से ए अमीबी पेचिस, option B malaria, option C कालाजार और ऑप्शन डी सभी। तो प्रश्न संख्या ग्यारह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी सभी। सभी इनमें से सभी रोग प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा संचारित होते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था क्लास ट्वेल्थ का जो Biology है, जिसका Exam मतलब क्लास ट्वेल्थ का जो Board Exam एक अप्रैल एक फरवरी 2024 से शुरू होना होने वाला है, उसके लिए इम्पोर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन और उसके आंसर पे आधारित हमारा आज का वीडियो जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्लास ट्वेल्थ के सभी विद्यार्थियों के लिए। तो इस वीडियो को आप देख कर जाइए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो थैंक यू।